का जो नारा है ना, बिना पर्ची बिना खर्ची सीधी भर्ती, सर मैं कहना चाहूंगा कि वो बिना पर्ची बिना खर्ची वो सब चीजें ना आपके विश्वास उठता जा रहा है। हमारे गृह मंत्री जी की विशेषताएं पूछी गई है, उसके अंदर ऑप्शन दिया गया है वो अविवाहित है और वो उन्होंने माना है अविवाहित होना। अविवाहित होना सर किसकी विशेषता हो सकती? जाति धर्म से कोई रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आएंगे। खुद का एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है कि खदरी वो किस चीज से लगाते हैं, उनका भाई उनकी कास्ट है या ये है, तो सर कहाँ चीजें फॉलो हो रही हैं सर? तो सर ने एक इंटरव्यू में बोला था कि इस पेपर में पुलिस के एग्जाम में हिंदी इंग्लिश नहीं आएगी थी, आप तो मना कर रहे थे, तो उन्होंने कहा ये जीके का पार्ट होता है हिंदी इंग्लिश। जब से वो आए हैं ईमानदारी की बात करते हैं और इतना बड़ा बवंडर हो चुका है, मगर फिर भी सर उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है?
नमस्कार, मैं आपका मित्र सर्वमित्र। मसला है, अभी हरियाणा में कुछ दिन पहले ही सब इंस्पेक्टर की भर्ती हुई, एग्जाम हुआ, लेकिन उसको लेकर बहुत सारे युवाओं का कहना है कि उस एग्जाम में या उस भर्ती में गड़बड़ी हुई है, गड़बड़ हुई है, धांधली हुई है और ये इनका इशू है। दरअसल हम तो चुनावी कवरेज के लिए ऐलनाबाद आए हुए हैं, लेकिन इनके कई दिनों से फोन आ रहे थे कि हमने आपके साथ बातचीत रखनी है, हमारा जो मसला है वो हमने सामने रखना है। तो आज ये स्पेशल आए हैं हरियाणा के अलग अलग कोने से यहां पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए। अब वो किस तरीके से उस भर्ती में, उस एग्जाम में गड़बड़ी हुई है, यही बताएंगे। नौजवान हमारे साथ हैं। क्या मामला है, क्या इशू है कि आप जो कहना चाहते हैं कि इसमें गड़बड़ी हुई है?
सर 26 सितंबर को हमारा हरियाणा सब इंस्पेक्टर पुलिस का एग्ज़ाम हुआ था, जिसके अंदर पूरे हरियाणा के अंदर हमारे सेंटर बनाए गए थे।
ठीक है, हाँ,
मगर क्या हुआ, गुड़गांव, रेवाड़ी और महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो जो सेंटर बने हुए थे उन सेंटरों में काफ़ी सेंटरों में गड़बड़ी हुई है। फिर बाद में हमारे HSSC chairman साहब का कहना है कि वहाँ पर बच्चों को पूरा टाइम नहीं दिया गया, जिसकी वजह से उन्होंने उन 3 सेंटरों के बच्चों का 13 तारीख को दोबारा एग्ज़ाम के लिए उनको नोटिस दे दिया गया।
हाँ, ठीक है,
और उसके साथ उनमें ऑप्शन दिया गया कि आप अगर जिसका अच्छा हो गया है उस दिन वो चाहे एग्ज़ाम ना दे, और जिसका अच्छा नहीं हुआ है वो एग्ज़ाम दे दे।
ठीक है, ठीक है,
और उन बच्चों में जैसे सर कई हमारे पास एफिडेविट है, हम दिखा सकते हैं आपको। ये जैसे कई बच्चों का है, जैसे HSSC chairman साहब का कहना है कि कई सेंटरों में पहले उन्होंने एक चैनल को इंटरव्यू दिया था, उसके अंदर उन्होंने ये बोला था कि हमने दोबारा एग्ज़ाम इसलिए लिया है ताकि वहाँ पर कम समय मिला था बच्चों को।
ओके,
ये एक इंटरव्यू में बोला गया है उन्होंने।
ठीक है,
तो और मगर उसके बाद क्या है, हमारे पास ये एफिडेविट आप देख सकते हैं, इसके अंदर लिखा हुआ है कि पूरा टाइम दिया गया है बच्चों ने।
ठीक है। और सर फिर अब जो इंटरव्यू हुआ है उनका पंजाब केसरी का, तो उनमें उसके अंदर उन्होंने बोला है कि बच्चों का पेपर टफ आ गया था, इस वजह से हमने सेकंड एग्जाम लिया है।
ओके।
तो सर अब जैसे क्या हुआ, गुड़गांव के एक सेंटर के अंदर पहले एक एग्जाम खोल दिया गया 20 मिनट के लिए, 20 मिनट के बाद दूसरा एग्जाम दे दिया गया, दूसरा एग्जाम पेपर क्वेश्चन पेपर दिया, उसके बाद तीसरा दे दिया गया, और इसी तरह देते देते उसके बाद उन बच्चों से आधों से वापस ले लिया गया।
ओके।
और एक सेंटर है गुड़गांव के पास, सिविल लाइन बस स्टैंड के पास गवर्नमेंट स्कूल है, उस सेंटर के अंदर क्या हुआ है, पहले सबसे पहले एक एग्जाम करवा लिया गया बच्चों से सुबह 9 से 10:30 के बीच में। उसके बाद बच्चों को बाहर नहीं जाने दिया, वहीं रोक के रखा। उसके बाद फिर 1 बजे तक दूसरा एग्जाम करवाया गया है उन पे, और 1 बजे के बाद वो वहां से उनकी एग्जिट हुई है और उनसे लिखवाया गया है कि आप एनओसी पे साइन करके जाएं कि हमने आपको पूरा टाइम दिया है, कोई धांधली नहीं हुई। तो इस टाइप के बहुत से इश्यूज निकल के आ रहे हैं। कई सेंटर हैं उनके अंदर बायोमेट्रिक जो एग्जाम सेंटर के हम अंदर एंट्री करते हैं उस टाइम होती है ताकि कोई एक बच्चे की जगह दूसरा बच्चा ना आ जाए। मगर कई बहुत से सेंटर हैं, ये भी आपको मैं एफिडेविट दिखाना चाहूँगा, इसके अंदर भी एक बच्चे ने एफिडेविट दिया हुआ है जिसके परीक्षा वो जो सेंटर था उसमें वहाँ पे बायोमेट्रिक बहुत बाद में हुई है, पूरा एग्जाम होने के बाद।
अच्छा
तो क्या इसमें ये इशू नहीं लगता कि एक बच्चे की जगह कोई दूसरा बच्चा दे गया हो एग्जाम और देने के बाद?
अच्छा, आप मुझे ये बताइए, इस पे मतलब मीडिया रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि उन्होंने क्लियर किया है, क्लैरिफाई किया है जो चेयरमैन है।
हाँ जी
आपको क्या लगता है कि गड़बड़ी कहां हुई और उन्होंने जो क्लियर किया है उसमें डिफरेंस कहां पर है?
सर, हमारा सिर्फ ये है कि वो बात करते हैं समानता की, इक्वालिटी की, तो यहाँ इक्वालिटी कैसे हो गई? और सबसे बड़ी बात क्या है, जो 13 तारीख को एग्जाम हुआ है उस एग्जाम के अंदर वो कह रहे हैं, उनका कहना है कि हमने 500 कुछ अराउंड में बच्चों का वो दिया है, परमिशन दी है हमने एग्जाम के लिए, मगर वहाँ पे बच्चे देखे गए हैं 380 कुछ के अराउंड समथिंग में।
हाँ। हाँ,
तो उन्होंने उनका कहना है एक इंटरव्यू में लाइव में कि सिर्फ उन बच्चों में से 10 ही बच्चों ने क्वालिफाई किया है। मगर मैं आपको दिखाना चाहूँगा,
कितने बच्चों ने किया?
हाँ जी, उनमें से 37 का हमें जो डाटा मिला है वो मैं आपको दिखा,
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं,
ठीक है। और सर एक रूम में से जैसे ये हमने मार्क किए हुए हैं रोल नंबर, ठीक है, और इसी तरह आपको दूसरे पेज का ये पकड़ लो, ये इस एक रूम के हैं
ठीक है। अच्छा,
और ये एक रूम के हैं। तो इसी तरह वो जो उनका कहना है कि सिर्फ 10 बच्चे, और सर इनमें वो बच्चों का तो वो डाटा ही नहीं दिखा रहे जिनमें आप ये देखिए जो एब्सेंट थे।
हाँ,
आप ये चीज़ सोच के देखिए कि जिन बच्चों का अगर वो कहते हैं कि समय पूरा नहीं मिला या कहीं कहते हैं टफ पेपर खुल गया, तो आप ये सोच के देखिए सर, कि ऐसा सुपरिटेंडेंट कैसे खोल सकता है। सुपरिटेंडेंट एक गजटेड पोस्ट पर का आदमी होता है, कोई अनपढ़ आदमी तो होता ही नहीं कि कोई भी पेपर खोल देगा। और उसको ये तो पता होना चाहिए, पहले आगे से ऑर्डर आते हैं कि कौन सा पेपर आपको खोलना है, वहाँ से गाइडलाइन मिलती है। जो ऐसा भी कहीं पे हमें होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा उनकी वर्डिंग के अकॉर्डिंग तो। और फिर क्या हुआ अब सर, जैसे इनमें से ये बच्चे सेलेक्ट हो गए, आप ये चीज़ सोच के देखिए, अगर मुश्किल पेपर था या पेपर टाइम नहीं मिला तो उन बच्चों ने क्वालिफाई कैसे कर लिया? और ये लोग वो चीज़ें पूरा डाटा और पूरी चीज़ें हमारे रोल नंबर या उस चीज़ों की जो उस दिन वाले रोल नंबर है वो कोई इशू नहीं कर रहे, कहीं पे दिखा नहीं कर रहे।
तो आप उनसे मिलने गए थे चेयरमैन से, उन्होंने मिले आपसे?
हाँ जी, हाँ जी। सर हम गए हैं 4 तारीख को, हम फिर गए हैं 6 तारीख को, फिर गए हम 8 तारीख को, फिर गए हैं 11 को और फिर 18 को।
हाँ,
तो 2 दिन, एक दिन मिले वो, उन्होंने एक इंटरव्यू के अंदर ये बोला था।
नहीं, आपसे कुछ बात हुई क्या?
हाँ जी, हमने उनसे बात की, हमने कहा भी सर अगर एग्ज़ाम लेना है तो सभी बच्चों का रिकंडक्ट होना चाहिए।
हाँ,
कि ऐसे ऐसे धांधली हो रही है भाई हमारे साथ, भाई अन्याय क्यों हो रहा है? क्योंकि आप ये देखिए समानता की जो बात करते हैं, उन्होंने सर सिर्फ और सिर्फ ये कहा कि हम आपको शाम को नोटिस डल जाएगा, हम आपके साथ अन्याय नहीं होने देंगे, हम नोटिस डाल देंगे।
नहीं, उन्होंने क्या बोला ये बताइए।
और उसके बाद हमें कहा भी आप जा सकते हैं। वहाँ पर कोई नोटिस नहीं डला सर, हम वेट कर करके आ चुके। फिर उसके बाद जब हम दोबारा गए 6 तारीख को, फिर भी यही जवाब था कि मैं मीटिंग करूँगा, मीटिंग करने के बाद जो डिसीजन होगा, मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता, जो डिसीजन होगा हम आपको बता देंगे। उसके बाद हम आ गए और फिर जा गए तो सर मिले नहीं वो। उसके बाद 18 तारीख को जब हम सभी बच्चे गए, हम कम से कम 500 प्लस बच्चे थे, तो वहाँ पे बैठ गए। तो हमें ये सुनने को मिला कि उनकी भतीजी की शादी है, वो वहाँ पे गए हुए हैं। और ऐसे तो सर कि हमें ये भी पता लगा है कि वो ग्राउंड के अंदर भी राउंड लगा के गए हैं, मगर हमसे वो नहीं मिले।
नहीं, धांधली किस तरीके से हुई मैं ये जानना चाहता हूं। आप कहते हैं ना कुछ गड़बड़ हुई है, तो गड़बड़ कैसे हुई है?
सर धांधली ऐसी हुई है जैसे कि सर जो बायोमेट्रिक अटेंडेंस होती है, हमारा सबसे पहला पॉइंट ये है जो एग्जाम के स्टार्टिंग में होती है, एंट्री करने के बाद होती है।
अच्छा, आप बायोमेट्रिक को लेकर धांधली कह रहे हैं।
नहीं, काफ़ी चीज़ों के लिए सर, हर चीज़ में हमें दिक्कत आ रही है। बच्चों का सर कहना है कि उनके पेपर अनसील्ड थे सर, ठीक है, काफ़ी बच्चों का ये कहना है। उसके अलावा सर जो पेपर के अंदर जब अटेंडेंस होती है हमारी बायोमेट्रिक अटेंडेंस, वो सर पेपर में स्टार्टिंग से होती है, मतलब पहले एंट्री करने के बाद, लेकिन वो जब पेपर के बाद हो रही है सर, इसका मतलब क्या बनता है?
अब सिलेक्शन हो गई है,
सिलेक्शन नहीं हुआ सर अभी तक, कोई फाइनल लिस्ट नहीं आई है, फिजिकल हो चुके हैं, फिजिकल की लिस्ट आ रही है सर। इसमें क्या किया जा रहा है कि गवर्नमेंट के द्वारा ये 2 साल पहले की भर्ती है सर, अब तक इस पे ऊपर कोई स्टेप नहीं था सर, लेकिन अब ये ऐसी जल्दबाजी मचा रहे हैं इस चीज़ को कि इसको हफ्ते के अंदर पूरा करने की सोच रहे हैं सर इस चीज़ के।
जल्दबाजी हो रही है, कैसे?
बिल्कुल सर जी, सिर्फ ये धांधलेबाजी के कारण हो रही है सर, ना ही हमें कोई रिस्पॉन्स दिया जा रहा, ना ही हमें कोई रिप्लाई दिया जा रहा इस चीज़ के लिए कि आप मतलब आप हम कमियां गिनवा रहे हैं। काफ़ी सेंटर ऐसे हैं सर जिसके अंदर पेपर भी अनसील्ड है, ठीक है, बायोमेट्रिक अटेंडेंस बाद में हो रही है, ऐसी सर कुछ बातें हैं जिसके कारण हमें प्योर धांधली लग रही है। और जब सर जो 13 तारीख को बच्चे हैं सर एग्जाम दिया उन्होंने, 26 तारीख को जिन बच्चों ने पेपर दिया था उनका आप ऑप्शन दे रहे हो, उसके बाद आप कैसे कह सकते हो कि आप पेपर मतलब सही कंडक्ट करवा रहे हो। उससे अगली बात ये, जब हमारा 26 तारीख को जो एग्जाम हुआ है ना सर, उसके जो 10-15 10 से 15 क्वेश्चन थे ना, वो 13 तारीख के एग्जाम में डाले हुए हैं सर, उसके रिगार्डिंग बिल्कुल उससे मिलते जुलते सर।
ठीक है,
बच्चे को पैटर्न पता चल गया सर, उस बच्चे को जो, हाँ जी सर, उनको 13 तारीख को जब एग्जाम दोबारा हुआ ना सर, उसमें पैटर्न पता चल गया, क्योंकि उनको 15 दिन का टाइम मिल गया सर।
अच्छा, मतलब जिनका दोबारा एग्जाम हुआ उनको पैटर्न पता चल गया। ठीक है,
ठीक है सर जी। और उसके अलावा सर जो पेपर के अंदर जो लेवल था ना सर, वो पहले से भी डाउन किया गया है। जो हमारा जो लेवल था ना 26 तारीख का, उससे भी और डाउन किया गया है सर उस चीज़ को। सर फिर हम कैसे उस चीज़ को जस्टिफाई करें? हम 2 साल से तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, हम कैसे सर उस चीज़ को मान ले कि आप सही कर रहे हो इस चीज़ को?
कितने लोगों ने अप्लाई किया, कितने ने एग्जाम दिया, क्या प्रोसेस?
1,58,000 बच्चों ने अप्लाई किया था, जिसमें से 1,07,000 बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था।
हाँ,
मगर उसके बाद जो 13 तारीख की परमिशन दी जाती है वो 580 बच्चों को दी जाती है और उसमें से अब्सेंट होते हैं और 380 समथिंग वहाँ पे एग्ज़ाम देने के लिए आते हैं और बाकी बच्चे अब्सेंट हैं।
ओके,
तो मे बी 130 के अराउंड बच्चे ऐसे हैं जो अब्सेंट थे, मगर सर अब उनका डाटा प्रोवाइड नहीं करवा रही है HSSC, जिसकी वजह से हमें पता लगे। और एक बात और मैं बताना चाहूँगा, HSSC chairman एक इंटरव्यू के अंदर बोल रहे हैं कि हम रिवाइज्ड की जो हमने ऑब्जेक्शन लगवाए हैं कि हम रिवाइज्ड की इसलिए नहीं डाल रहे हैं, बच्चों के सामने शो नहीं कर रहे हैं कि उस पर ऑप्शन उन्होंने माना या नहीं माना, ताकि बच्चे कोर्ट में ना चले जाएं और वहां स्टे ना लग जाए और भर्ती अटक ना जाए।
हाँ, अच्छा,
सर एक बात बताइए, कोर्ट को न्यायपालिका बोला जाता है कि अगर हमारे साथ अन्याय हो रहा होगा तो हम न्याय मांगने के लिए वहां जाएंगे। जब हमें कहीं न्याय नहीं मिल रहा, आप हमसे मिलते ही नहीं है, तो हम न्याय मांगने के लिए कहाँ जाएंगे? अब उनका कहना कि हम इस वजह से नहीं डालते। तो अब आप एक चीज़ सोच के देखिए कि ऐसा अगर वो एक चीज़ के लिए बोल रहे हैं तो ऐसी बहुत सी चीज़ें निकलेंगी कि जो जिनको वो सामने इस वजह से नहीं आने दे रहे ताकि लोग न्यायपालिका में ना चले जाएं।
मतलब जो उन्होंने बाद में बोला क्लियर करने के लिए, मतलब आप उस बात से संतुष्ट नहीं है?
हाँ जी, हाँ जी, वो नहीं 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 सर।
कौन सी ऐसी बात है जिससे आप संतुष्ट नहीं है और आपको लगता है कि वहां पर मिसगाइड कर रहे हैं?
सर एक तो सबसे बड़ी बात 10 बच्चों का सिलेक्शन वाली, ठीक है, और दूसरी बात हम रिवाइज्ड की नहीं डाल रहे उस चीज़ के लिए।
ठीक है,
तीसरा कि उन बच्चों को हम भाई इतने बच्चे अब्सेंट थे तो उनके बारे में वो ये कैसे कह सकते हैं कि भाई उनको उनका एग्ज़ाम इतना अच्छा हो गया कि वो क्वालिफाई भी कर चुके, तो वो लिस्ट क्यों नहीं डाल रहे? वो ऑनलाइन डालनी चाहिए ताकि हमें भी डाटा पता लगे कि हम भी, सर हम ये नहीं कहते वो भी हमारे भाई हैं जो लगेंगे, ठीक है, मगर सर ये तो होना चाहिए, एक फेयर भर्ती होनी चाहिए। और अब सर हम रिकंडक्ट एग्जाम चाहते हैं कि एसआई का एग्जाम सभी बच्चों का एक पैटर्न पे दोबारा लिया जाए।
आप क्या चाहते हैं?
और सर एक बात और मैं आपको बताना चाहूँगा कि वहाँ पे जो जीके हम सर से मिले तो सर ने एक इंटरव्यू में बोला था कि इस पेपर में पुलिस के एग्जाम में हिंदी इंग्लिश नहीं आएगी। सर ये आप चेक कर सकते हैं, यूट्यूब पे मिल जाएगा उनका, KTDT वाले के पास एक इंटरव्यू में उन्होंने दिया हुआ है। तो उसमें क्या है, उसके बाद जब हम 6 तारीख को मिले तो हमने उनसे पूछा कि सर इसमें तो हिंदी इंग्लिश भी आई हुई थी, आप तो मना कर रहे थे। तो उन्होंने कहा ये जीके का पार्ट होता है हिंदी इंग्लिश। सर ऐसा कौन सी हिस्ट्री में है सर कि जीके का पार्ट हिंदी इंग्लिश होता
चलिए, अगर वो नहीं रिकंडक्ट करते तो फिर आप क्या करेंगे?
है? सर हम सभी बच्चों की RTI से RTI लगा के हम सभी बच्चों का डाटा कलेक्ट करेंगे और उसके बाद सर जैसे भी होगा, जिसी भी तरह होगा, हम चाहे हमें सीएम साहब से मिलना पड़े, हम सभी जो सबूत हैं हमारे एक साथ इकट्ठा करके हमें चाहे रोड टू रोड घूमना पड़े, हर MLA MP से मिलना पड़े, हम बीजेपी गवर्नमेंट के पास, हर किसी मंत्री के पास जाएंगे जो हमारी आवाज़ सुनेगा।
अभी तक किसी से कोशिश की है मिलने की?
हाँ जी सर, हमने पीछे सिरसा में 21 तारीख को gopal kanda जी को दिया था, उसके बाद करनाल किया था वहाँ पे, और उसके बाद नहीं सर, मुख्यमंत्री साहब नहीं मिले हमसे।
नहीं, कोई मंत्री या मुख्यमंत्री मिला है? ठीक।
हमने सर बहुत कोशिश कर रहे हैं सर, हम मुख्यमंत्री जी से बात पहुंचाएं, क्योंकि उनका जो जब से वो आए हैं ईमानदारी की बात करते हैं तो उनकी फेयर लगे हैं सर। हम ये भी नहीं कहते कि फेयर भर्तियां नहीं हुई है, मगर सर अब ऐसा क्या हो गया कि इतना ऑब्जेक्शन होने के बाद इतने बच्चे रोडों पे उतर चुके और इतना बड़ा बवंडर हो चुका है, मगर फिर भी सर उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है
कितने कितने फीस पे की थी जब आपने एग्जाम की?
सर? सर 350, 250, भाई अलग अलग बच्चों की अलग अलग कैटेगरी के वाइज होती है उसमें।
ठीक है,
हाँ जी। और सर किसी का सेंटर कहीं पे है, किसी का सेंटर कहीं पे है, वो सब चीज़ें भी हम देखें तो सर बहुत बड़ा इशू बन जाता है।
चलिए
और सर जैसे सर मुख्यमंत्री जी से मैं आपके चैनल के माध्यम से भी कहना चाहूँगा कि उनका जो नारा है ना, बिना पर्ची बिना खर्ची सीधी भर्ती, सर मैं कहना चाहूँगा कि वो बिना पर्ची बिना खर्ची वो सब चीज़ें ना, आपके विश्वास उठता जा रहा है कि अगर आप इस पे कोई एक्शन नहीं ले सकते ना सर, तो युवाओं का विश्वास उठ जाएगा सर। तो इसके ऊपर ज़रूर कुछ एक्शन लीजिए।
चलिए, आपने सुना, जरूर एक्शन लीजिए।
और सर सिलेबस पैटर्न भी फिक्स किया जाए ताकि हमें ये तो पता हो कि हमें पढ़ना क्या है। भाई अगर हरियाणा जीके है तो हरियाणा जीके तो पढ़े हम। अब सर वो तो ये कह देते और 10 क्वेश्चन सर, वो तो कह रहे हैं कि 7 क्वेश्चन ऐसे थे जिन पे ऑब्जेक्शन लगा है। 7 क्वेश्चन सर किसी में ये पूछा गया है, उन्हीं के पिछले जिला ग्राम सचिव के पेपर में तरावरी उसका आंसर था, मगर अब जो 2 ऑप्शन दिए गए थे हमारे इस एग्जाम के अंदर, तरावड़ी और तरोरी, वो सेम नेम है, वो बस बोलने का एसेंट का फर्क हो गया। तो सर अब बच्चे उसमें कौन सा ठीक करेंगे? और सर हमारे गृह मंत्री जी की विशेषताएं पूछी गई है, उसके अंदर ऑप्शन दिया गया है वो अविवाहित है, और वो उन्होंने माना है अविवाहित होना।
हाँ,
अविवाहित होना सर किसकी विशेषता हो सकती है?
ये आपके एग्जाम में था, ये बड़ी चर्चा का विषय था।
हाँ जी, हाँ जी सर, हाँ जी, हाँ जी सर। और तीसरा सर ये पूछा गया है कि किस एमपी की अभी जस्ट में उनके फादर एक्सपायर हुए हैं। तो सर ये बताइए सर, इन बातों के बारे में कोई वो बुक में थोड़ी ना लिखा हुआ है या वो कौन सा इशू है? और सर खुद चेयरमैन सर के नाम से आया हुआ है, उनका एक बयान है सर, एक वीडियो में उन्होंने दिया हुआ है कि जाति धर्म से कोई रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आएंगे इस एग्जाम से पहले। और उनका खुद का एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है कि खदरी वो किस चीज़ से लगाते हैं, उनका भाई उनकी कास्ट है या ये है। तो सर कहाँ चीज़ें फॉलो हो रही हैं सर?
सुना आपने, एक तो एग्जाम में किस तरह के सवाल थे वो इन्होंने बता दिए, इनके मुताबिक क्या गड़बड़ी हुई है वो इन्होंने बता दिया है। और सीधा मुख्यमंत्री हरियाणा से सवाल है इनका कि जो वो दावा करते हैं बिना खर्ची बिना पर्ची सीधी भर्ती का, तो एक बार उनको इस पे विचार करना चाहिए। इनके मुताबिक इस एग्जाम में, इस सिलेक्शन में गड़बड़ी जो है वो हो रही है, इनकी बात जो है वो सुनी जानी चाहिए। तथ्यों के आधार पर सबूत इनके पास है, उन सबको देखते हुए इस पूरे मामले की जांच जो है इनके मुताबिक जो है होनी चाहिए और ये परीक्षा जो है, ये भर्ती की परीक्षा दोबारा होनी चाहिए। खैर, इस मसले पर अब आप अपनी राय जरूर दे देने का कि आपका क्या कुछ कहना है। ये जो भर्तियां हो रही हैं हरियाणा में अटक रही हैं या जिस तरीके के सवाल आ रहे हैं उस पर आपने अपनी राय जरूर दे देनी है। आपको क्या लगता है इस भर्ती के बारे में या जो इन युवाओं का दावा है, और इसको शेयर कर दीजिएगा ताकि तमाम युवा जो हैं वो अपनी राय दे सकें। हाँ, क्या?
सर मैं एक छोटी सी बात और कहना चाहूँगा कि हमें ऐसे शो किया जाए कि एंटी बीजेपी बच्चे हैं, हमें भी ये दिखाया जा रहा है कि ये बच्चे तो सरकार के खिलाफ हैं।
हाँ,
और सर बस ये है ना कि सर हम घूमने के लिए, हमसे उनसे मिलने के लिए हम अपना जोर लगा रहे हैं, हम सभी बच्चे जा रहे हैं, हम रोड मार्च निकाल रहे हैं कि हमसे कैसे हमारे अन्याय हो रहा है तो हमें न्याय तो मिले ना।
क्यों ऐसा क्यों? हाँ,
अब सर कोई मिलेगा ही नहीं तो हम रोडों पे क्यों नहीं उतरेंगे? हम सर कोई एंटी बीजेपी नहीं है, हम किसी विपक्ष की वो नहीं करते और ना ही हम किसी पक्ष की करते हैं।
ठीक बात,
हमारे साथ अन्याय हो रहा है, हमें न्याय दिया जाए।
ठीक है,
मेन बात हमारी ये है कि सीएम साहब आप हमसे मिल लीजिए, हम आपको सबूत देंगे, हम आपको वो बच्चे देंगे जो बच्चे एफिडेविट देने तक के लिए तैयार हैं। अगर वो एफिडेविट दे रहे हैं ये बहुत बड़ी बात होती है। वो उनके सेंटर में है जो बच्चे हैं, वो आपसे हम मिलवाएंगे, वो बच्चे आपको एफिडेविट देंगे और वो आपको सब चीज़ें प्रोवाइड करवाएंगे जिनके बेस पे आपको भी पता लगे कि ये भर्ती फेयर नहीं हो रही है।
ठीक है, आपने सुन लिया। हाँ,
सर ये बात, एक बात और कहना चाहता हूँ, जो आप ये कह रहे हैं कि मतलब जांच के लिए की जाए, हर एक सेंटर के ऊपर सर सीसीटीवी कैमरा लगे हुए हैं, सबसे बड़ा सबूत है सर। आप वहाँ जाके जांच करवा लीजिए, अपने आप पता चल जाएगा सर। बायोमेट्रिक अटेंडेंस के बारे में पता चल जाएगा, पेपर अनसील्ड के बारे में बच्चों ने आवाज़ उठाई होगी, हर चीज़ का पता चल जाएगा सर सेंटर पे क्या हुआ है सर। मेरे अकॉर्डिंग। और सर सिलेबस
बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी बातें हैं।
हमारी सर दो ही अपील है, एक तो सर हमारा एसआई का एग्जाम सबका रिकंडक्ट हो, सबका दोबारा हो एक साथ, और एक फिक्स पैटर्न के साथ हो सर।
हाँ,
जैसे कि हमारे जो कंपनी एजेंसी है, जो सरकार जो अलॉट करती है, उसको भी पता चले कि क्या क्वेश्चन डालने हैं, और बच्चे को भी ये पता चले कि सर क्या पढ़ना है क्या नहीं है सर।
क्या पढ़ना, काफी फीस देकर।
चेयरमैन साहब कह रहे हैं कि हमने वो जो इस कंपनी ने एग्ज़ाम बनाया था वो हमने ब्लैक लिस्ट कर दी है। सर आप ये देखिए, अब आप उनको चाहे ब्लैक लिस्ट करो चाहे वाइट लिस्ट करो, हम बच्चों के साथ तो खिलवाड़ हो गया ना, तो आप उसको कैसे।
हो गया, हो गया, हो गया।
ओके,
क्लियर करेंगे सर। हम तो मर गए। <laughs> ये चीज़।
चलिए, इनके मुताबिक खिलवाड़ हो गया है और काफ़ी फीस देकर ये बच्चे बार बार जो दोबारा एग्ज़ाम में जाते हैं, भर्ती के एग्ज़ाम में जाते हैं। आपने देखा कितने लोगों ने अप्लाई किया था, है ना, काफ़ी फीस भी दी थी। सरकार को इस बारे में सोचना चाहिए जो इन्होंने मुख्यमंत्री साहब को कहा है, तो बात इनकी सुनवाई जो है वो होनी चाहिए। चलिए अगले मसले के साथ आपके साथ मिलेंगे, एक नया मसला लेकर, एक नई वीडियो के लेकर। तब तक के लिए नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, राम राम।